जय हिंद फ्रेंड्स, सिद्धार्थ भैया की इस वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आखिर हर तरफ सवाल यही उठता है कि Hamas की तरफ से वो मास्टरमाइंड कौन है, कौन है जो कि इजरायली डिफेंस फोर्सेस को भी चकमा दे रहा है। आखिर Hamas के वो प्रोमिनेंट लीडर्स या टेररिस्ट हैं कौन? आज के इस वीडियो में हम उन चार या पांच लीडर्स या टेररिस्ट के बारे में जानेंगे जो कि Hamas का ये जो ग्रुप है Gaza पट्टी से लीड कर रहा है। इन्होंने ही इन्हीं के नक्शे कदम पर, इन्हीं के दिशा निर्देश पर वो सारे रॉकेट्स जो हैं वो फायर किए गए हैं। आइए उनकी कहानी जानते हैं कि आखिर उनका बैकग्राउंड क्या है और क्यों ये एक आतंकवादी या फिर एक लीडर बने। जो भी इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, इससे पहले फिर आप भी कमेंट करके बताइएगा क्या ये लीडर हैं या फिर एक आतंकवादी हैं, या फिर जैसा, क्योंकि यूएस ने इनको तो आतंकवादी घोषित कर दिया है, लेकिन किसी किसी के लिए ये मसीहा है और किसी किसी के लिए एक लीडर है। तो मेरा सबसे पहला हम लोग स्टार्ट करते हैं, वो सबसे पहले तो मैं आपसे ये कहता हूं कि कमेंट सेक्शन में गूगल फॉर्म है उसको फिल करिएगा, क्योंकि हमारा मेंटरशिप सेशन है संडे को सुबह दस बजे। मैं आप सभी को आमंत्रित करता हूं, आप सभी लोग आइए हमारे मेंटरशिप सेशन को एंजॉय कीजिए। मुझे पता है प्रीलिम्स का टाइम आने वाला है, बहुत सारी डाउट होगा, तो अगर आप कॉलेज से हैं, फुल टाइम या जॉब के साथ साथ तैयारी कर रहे हैं, तो आप आइए, नीचे गूगल फॉर्म दिया है, वहां पे अपना शेयर करिए इंफॉर्मेशन, और टेलीग्राम पे चलिए हमारे, वहां पर आपको लिंक भी मिल जाएगा। साथ ही में अड्डा का ऐप जरूर डाउनलोड करिएगा, क्योंकि हमारा एक एक्सक्लूसिव बैच आने वाला है सिविल सर्विसेज के लिए, जो कि 2024 और 25 के लिए बहुत ही ज्यादा affordable with high quality high content creation और साथ में आपका लो प्राइस में। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप वहां जाके जय हिंद नाम का कोड यूज कर सकते हैं। पहले आइए चलते हैं जिक्र करने कि हर तरफ से जो चर्चाएं चल रही हैं कि आखिर ये है कौन, जो कि मोसाद से भी आगे, जो Israel की इंटेलिजेंस एजेंसी है, मोसाद से भी आगे और मोसाद को चकमा दे के ये कौन से ऐसे लीडर्स हैं Hamas के जो कि इतना ज्यादा चर्चा में हैं। ये लीडर्स जो कि बहुत लो प्रोफाइल रहने में कोशिश करते हैं, लेकिन इनके जो मंसूबे हैं वो बहुत ऊंचे हैं। सबसे पहला नाम आता है मोहम्मद दईफ का। दोस्तों अगर इनके बारे में हम जिक्र करें तो मोहम्मद दईफ को बोला जाता है कि इनको नौ जिंदगी का वरदान मिला हुआ है। इस तरीके से कहा यह जाता है कि इनकी एक आंख नहीं है, एक हाथ नहीं है और एक फुट नहीं है पैर वाला। तो इस तरीके से ये सरवाइव कर रहे हैं। इनके बारे में पूरी डिटेल में हम जानते हैं। तीन ही तस्वीर है पूरे के पूरे इंटरनेट पे, तीन ही तस्वीर है इनकी, एक ये और एक ये और एक ये, इसके अलावा और कोई भी तस्वीर नहीं है और ये बिल्कुल जिंदा है। आखिर ये हैं कौन? और एक तस्वीर ये है जो कि इंटरव्यू देते हुए, ये सुप्रीम मिलिट्री कमांडर हैं जो अभी आप देख रहे हैं। Hamas के जितने भी आतंकी हैं, जितने भी सोल्जर्स आप भी कह सकते हैं कि भाई उनके लीडर हैं, उनके वजीर आजम हैं, मिलिट्री के कमांडर हैं ये, जो मिलिट्री का नाम है इज्जत अल कसम ब्रिगेड। तो ये कसम ब्रिगेड के कमांडर हैं Hamas के, ठीक है। इजरायली मिलिट्री के मोस्ट वांटेड मैन है। पूरे Israel मिलिट्री के सबसे ज्यादा जो मोस्ट वांटेड है वो मोहम्मद दईफ है। 1995 से ही ये मोस्ट वांटेड है। He is also known as the man of death. सोचिए कितनी खतरनाक है ये, द मैन ऑफ डेथ नाम है इनका, द फाइटर्स विथ 9 लाइफ्स, है ना। Joined Hamas movement in 1987 and founded Al Qassam Brigade, the first military wing of Hamas in 1989. So 1989 में Hamas का एक जो 1987 में एक तरीके से छोटा सा war चला था कि Gaza पट्टी में हम लोग रहेंगे। ये कुछ फिलिस्तीन के इस्लामिक जिहाद वाले ग्रुप थे जो लोग Israel को निकालना चाहते थे Gaza पट्टी से, तो उन्हीं में उस लड़ाई में मोहम्मद दईफ भी शामिल थे। मोहम्मद दईफ को फिर अरेस्ट कर लिया गया था और ये, अ, Israel के पिंजड़े से, जेल से ये भाग गए थे और भागने में ये कहा गया था कि इनकी एक आंख और एक हाथ और एक फुट जो वो नहीं है। कहा यह जा रहा है कि आगे जाके 2002 या 2014 में क्लियर नहीं है, Israel डिफेंस फोर्सेस ने इनकी वाइफ को और इनके दो बच्चों को मार गिराया था। तो इनका मंसूबा तो बिल्कुल क्लियर है, ये बदला लेना चाहते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं, अच्छा ये तो गुजर चुका है। He founded his wing in the revenge of his detention without any charges. इनके एक, एक बारे में एक और चीज है कि इन्होंने बेसिकली बिना किसी चार्जेस लगाए हुए Israel डिफेंस फोर्स ने इनको जेल में डाल दिया था और जेल में बहुत लंबा डाल दिया था और कोई चार्जेस नहीं बताया था, सिर्फ क्योंकि ये Hamas की तरफ से खड़े थे, बस इसीलिए इनको जेल में डाल दिया। और इस बात का ये गुस्सा निकालते हैं और इसी बात का क्योंकि इनकी वाइफ और इनके दो बच्चों की भी हत्या हो चुकी है। He was survived almost 7 assassination made by Israel. United Nation ने इनको टेररिस्ट घोषित कर दिया है 2015 में। अब आइए इस्माइल हनिया के बारे में जानते हैं कि आखिर इस्माइल हनिया है कौन, जो कि कतर के दोहा में बैठ के और सारी की सारी डीलिंग जो है वो यही करते हैं, क्योंकि ये इस वक्त के Hamas के सबसे ऊपर हैं। जो अगर leaders के बारे में कहें तो Hamas का जो सबसे टॉप नॉच लीडर है वो यही है। अगर कोई Hamas का रिप्रेजेंटेटिव है, अगर फेस है, तो वो यही व्यक्ति है जो कि कतर के दोहा में बैठा है, क्योंकि ये 2005 और 6 में फिलिस्तीन का प्राइम मिनिस्टर भी रह चुका है ये बंदा। आखिर ये बंदा है कौन, देख लेते हैं। एक सीनियर पॉलिटिकल लीडर है Hamas का, जिसने फिलिस्तीन नेशनल अथॉरिटी को डिस्प्यूट में डाल दिया था। मतलब ये वही व्यक्ति है जो कि वन ऑफ द को फाउंडर है। को फाउंडर मतलब यासीन अहमद के साथ Hamas को फाउंड करने में जिसकी सबसे बड़ी भूमिका थी वो इसी व्यक्ति की थी। Haniyeh head of Hamas list that won the Philistine legislative election 2006।
एक ही बार Hamas में चुनाव हुआ 2006 में, उसी टाइम पर ये वहां कर प्रेसिडेंट मतलब प्राइम मिनिस्टर बन के निकले और एक साल बाद इनकी सरकार गिरा भी दी गई। जब इनकी सरकार गिरा दी गई उसके बाद से फिर वहां इलेक्शन हुआ ही नहीं। सिर्फ और सिर्फ फिलिस्तीन इस्लामिक जिहाद यानी कि Hamas जो है वही शामिल है इसमें। मैं आपको यह भी बता दूं, जो Hamas का फुल फॉर्म है उसको कहते हैं, अगर मैं बात करूं, हरकतल मुखवामा अल इस्लामिया, जो Hamas का पूरा का पूरा मतलब है। और ये इसका मंसूबा ही ये था कि डिस्ट्रक्शन ऑफ Israel और एस्टैब्लिशमेंट ऑफ इस्लामिक सोसाइटी। इनका टारगेट था कि सिविलियंस को टारगेट करना है जो Israel में रहते हैं, उनको टारगेट करना है। और इंटरनेशनल कम्युनिटी जो है वो इन सभी को टेररिस्ट भैया कहती है। He was a key aide founder जो यासीन अहमद है, जो कि 2004 में एयर स्ट्राइक में यासीन अहमद को मारा जा चुका था, उनके बाद यही इन्हीं का चेहरा देखा जाता है। ठीक है, यूएस स्टेट इनको भी टेररिस्ट घोषित कर दिया है। अब आते हैं खलील मेशाल। इनकी एक दिलचस्प कहानी है खलील मेशाल की, मैं अभी आपको यहां बताता हूं। खलील मेशाल जो कि वेस्ट बैंक, आपने देखा होगा वेस्ट बैंक जो Israel का वो पूरा मैप है, वेस्ट बैंक वाला एरिया, वेस्ट बैंक में ये पैदा हुए थे 56 में and considers one of the founders of the Hamas. ये भी Hamas के एक वन ऑफ द फाउंडर्स में से आते हैं। बेसिकली ये जॉर्डन में टहल रहे थे एक स्ट्रीट पर और Israel की जो मोसाद है वो फर्जी कैनेडियन पासपोर्ट लेकर जॉर्डन पहुंची और ये स्ट्रीट पर चल रहे थे। इनके गले में एक ऐसा इंजेक्शन दे दिया कि ये बेहोश हो गए। लेकिन जब ये बेहोश हो गए तो जॉर्डन के किंग को ये पता चला कि भाई ये मसला मेरे कंट्री में चल रहा है, तो उन्होंने तुरंत फोन किया बेंजामिन नेतन्याहू को, बोला कि ऐसा है भैया ये सब नहीं चलेगा, पहले इस शख्स को एंटीडोट दो, उसके बाद फिर मामला सुलटाएगा। तो भाई बेंजामिन नेतन्याहू एंटीडोट लेकर आए, इनको लगाए और ये ठीक हो गए। और तब से बेसिकली ये जो है एक पॉलिटिकल फ्रेम ज्वाइन कर चुके हैं Hamas की, और Hamas यानी कि जो हनिया थे उनके साथ ये एक गले में गले मिला के चलते रहते हैं और बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं राजनीति में Hamas के। तो जॉर्डन में बैठे बैठे ये ये सारे के सारे आतंकी मंसूबों को अंजाम देते हैं और यूएस ने भी इनको एक डेजिग्नेटेड टेररिस्ट बोल दिया गया है। ठीक है, अब आते हैं याह्या सिनवर। याह्या सिनवर, बस आप ये लगा लीजिए, ये व्यक्ति जो है इसका पूरा टेक का काम है, ये पूरा इसका टेक का काम है इस बंदे का, और ये इसके बगल में ही बैठता है हनिया, जो कि एक्स प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं फिलिस्तीन के, उनके बगल में ये बैठते हैं। जितना भी काम है, जितना भी मिलिट्री का इंटेलिजेंस है Hamas का, Israel डिफेंस फोर्सेस क्या कर रही है, उनको कैसे चकमा देना है, किस तरीके से करना है, सब कुछ जो है वो यही बंदा डिसाइड करता है। One of the main leader of Izzuddin Allah Qassam brigade, Mohammed Deif के साथ बहुत क्लोजली काम करता है। ये व्यक्ति जो है वो Israel ने इसको इम्प्रिजॉन किया हुआ था, इम्प्रिजॉन लगभग किडनैप किया हुआ था, और आ, दो इजरायली सोल्जर्स को मारा था इसने, और लगभग एक जब एक्सचेंज होते हैं ना प्रिजनर्स, तो प्रिजनर 2011 में प्रिजनर्स एक्सचेंज हुए थे, क्योंकि Gaza पट्टी ने बहुत सारे इजरायली सोल्जर्स को बंदी बना लिया था। उस बंदी बनाने के चक्कर में Israel को 1000 से भी ज्यादा इस Hamas के लोगों को छोड़ना पड़ा था, जिसमें से 1000 में से ये एक व्यक्ति था। तो प्रिजनर स्वैप हुआ, उसमें से ये निकल कर आया, और साथ ही में यूएस डिपार्टमेंट इसको भी डेजिग्नेटेड टेररिस्ट घोषित कर दी है 2015 में। अब हम जिक्र करते हैं इस बंदे का, ये है मारवान इसा। मारवान इसा दोस्तों, ये व्यक्ति जो है वो मोहम्मद दईफ का राइट हैंड है। मतलब जो अल कसम ब्रिगेड है ना, मिलिट्री विंग, उसके नीचे की जितनी भी चीजें हैं, आर्म्स, सप्लाई, डीलिंग, इधर उधर की सब बातें, सब इनका करना है। ये basically deputy commander in chief हैं और राइट हैंड है मोहम्मद दईफ के। पांच साल जेल में रहे थे Israel द्वारा, उसके बाद फिर ये छूटे जेल के बाद फिर अपना गुस्सा निकाले। कहा यह जाता है कि एक अटैक हुआ था, एयर स्ट्राइक हुआ था, Israel ने किया था, उसमें इन्होंने अपना भाई खो दिया था। तो इनके अपने भाई का खोने का गम और Israel से बदला ही जोड़ दिया है Hamas के इन leaders के साथ। 2019 में सितंबर में इनको ग्लोबल टेररिस्ट घोषित कर दिया है। तो ये है कुछ पांच या चार जिनको आप टेररिस्ट कह सकते हैं यूएस की भाषा में, या फिर आप Hamas के लिए इनको आप leaders कह सकते हैं, जो इस सीक्रेटिव अटैक के पीछे जो रीजन सबसे बड़ा है। I hope मैंने आपको क्लियरली बता दिया होगा कि ये चार पांच मास्टरमाइंड्स कौन से हैं जिन्होंने लिटरली आईडीएफ यानी कि इजरायली डिफेंस फोर्सेस को चकमा दिया है इस बार और इतना बड़ा अटैक प्लान किया है। आप मुझसे और, और कौन सी वीडियो उम्मीद करते हैं कमेंट में जरूर बताइएगा। तब तक मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। याद रखिएगा संडे को 10 बजे हमारा वेबिनार है सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन को कैसे क्रैक करें प्रीलिम्स को। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।